हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम pyroxene ग्रुप के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। pyroxene क्या है, pyroxene का structure, crystallographic system, physical property, optical property, crystal chemistry, इन सभी के बारे में दोस्तों आज हम पूरा डिटेल्स डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहले हम जानते हैं ये जो pyroxene मिनरल है दोस्तों, ये generally orthorhombic and monoclinic system में क्रिस्टलाइज करता है दोस्तों। pyroxene मिनरल जितने भी आप दुनिया में देख रहे हो, pyroxene मिनरल जनरली आपको orthorhombic and monoclinic clinic system में जनरली ये दोनों क्रिस्टलाइज करते हैं। जो मिनरल pyroxene आपको ऑर्थोरोम्बिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता हुआ देखने को मिलता है उसको हम ऑर्थोपायरोक्सिन बोलते हैं दोस्तों, ऑर्थोपायरोक्सिन। जो मिनरल मोनोक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता है उससे हम दोस्तों क्लाइनोपायरोक्सिन बोलते हैं, क्लाइनोपायरोक्सिन। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि कौन ऑर्थो है कौन क्लाइनो है। जनरली एक शॉर्टकट बता रहा हूं दोस्तों, जो, जहां पे दोस्तों C A rich, C A more than twenty percent होगा, हंड्रेड परसेंट से उसको हम मतलब pyroxene ग्रुप से ही निकाल देंगे दोस्तों। अगर ओनली सी ए परसेंटेज अगर ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट रहता है कोई भी pyroxene मिनरल पे, उसको हम मतलब कि क्लाइनोपायरोक्सिन बोलते हैं। जैसे कि C A M G S I two O six, C A F E S I two O six, जहाँ पे सी ए परसेंटेज रहेगा। अगर सी ए नहीं रहेगा, ओनली दे-, देखते हैं दोस्तों M G two S I two O six, ये दोस्तों ऑर्थोपायरोक्सिन ग्रुप में आ जाएगा। तो आपको ये थोड़ा ट्रिक याद रखना पड़ेगा। वैसे तो आपको जनरल फॉर्मूला इसका बताना भूल गया दोस्तों। pyroxene का जनरल फॉर्मूला क्या है, R two S I two O six, R two S I two O six, ये है दोस्तों जनरल फॉर्मूला। दोस्तों ये ओलिविन से मिलता जुलता नहीं लग रहा है। ओलिविन का जनरल फॉर्मूला क्या है दोस्तों, R S I O four, जो कि ओलिविन है, ओलिविन है। अगर इसी ओलिविन के साथ अगर एस आई ओ टू हम एडिशन कर देते हैं दोस्तों, this will form what, pyroxene, pyroxene. दोस्तों pyroxene जो है दोस्तों क्या होता है कि एक सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है, ओलिविन थोड़ा ज़्यादा डेप्थ में फॉर्मेशन होता है। इसके ऊपर अगर आता है कंपोजिशन तो यहाँ पे दोस्तों सिलिका परसेंटेज इंक्रीज होता है दोस्तों, S I O two increase होता है और आपको यहाँ पे pyroxene मिलता है, क्योंकि ओलिविन के साथ अगर सिलिका मि-, मिल जाता है दोस्तों वो pyroxene बनाता है। इसका मतलब ओलिविन ज़्यादा डेप्थ में फॉर्मेशन होता है। जैसे कि अर्थ का पता है आपको ग्रेट डेप्थ में, अर्थ का अगर ग्रेट डेप्थ में जाएंगे तो आपको M G F E rich मिलेगा दोस्तों, ऊपर आएंगे तो सिलिका रिच मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कंपोजिशन, जो ओलिविन का कंपोजिशन दोस्तों थोड़ा ऊपर आ रहा है, जहाँ पे दोस्तों सिलिका रिच हो रहा है। सिलिका रिच होने के कारण यहाँ पे दोस्तों आपको pyroxene मिल रहा है। तो यही था दोस्तों pyroxene का जो केमिस्ट्री, जो ओकरेंस ओकरेंस है दोस्तों, जो कि ओलिविन से थोड़ा सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है। ओके, ओलिविन से थोड़ा कम टेम्परेचर में फॉर्मेशन होता है, ओलिविन से थोड़ा ज़्यादा SiO2 यहाँ पे प्रेजेंट है। लेकिन ये जो आप pyroxene देख रहे हैं, इसका अगर क्रिस्टल सिस्टम को हम स्टडी करते हैं तो यहाँ पे आपको तो दोनों क्रिस्टल सिस्टम तो मिल ही जाएगा। लेकिन इसका दोस्तों अगर सिलिकेट स्ट्रक्चर को देखेंगे, all the olivi-, olivine are crystallized in nesosilicate structure, but all the pyroxene group of mineral, pyroxene group of mineral generally crystallize in, or they show, all the pyroxene group of mineral show what? Single chain, single chain inosilicate structure. ये दोस्तों आपको समझ में आना चाहिए। जितने भी आप pyroxene ग्रुप ऑफ मिनरल को देखोगे दोस्तों, वो कहाँ कौन सा सिलिकेट स्ट्रक्चर दिखाते हैं दोस्तों, single chain inosilicate structure. Single chain मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है दोस्तों आप हमारा सिंगल चेन, ये ऐसे ऐसे ऐसे, ये दोस्तों हमारा सिंगल चेन इनोसिलिकेट स्ट्रक्चर, जहाँ पे सिलिका इस टू ऑक्सीजन का जो रेशियो है दो-, दोस्तों वो कितना होता है, वन इस टू थ्री। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोस्तों हमारा ऑक्सीजन है, ये, ये, ये ऑक्सीजन है, ये यहाँ पे सेंटर में एक, ये दोस्तों हमारा सब कुछ ऑक्सीजन है दोस्तों। ओके, सिलिका कहाँ पे है, ये देखिए दोस्तों, सिलिका एक, एक यहाँ पे एक, ओके, ये भी दोस्तों ऑक्सीजन, यहाँ पे एक दोस्तों सिलिका है। ओके, तो यहाँ पे अगर रेशियो अगर कैलकुलेट, ये, ये वाला पार्ट क्या है दोस्तों, ऑक्सीजन, और ये आप जो येलो वाला थोड़ा देख रहे हैं इसको हम दोस्तों सिलिका बोलते हैं, सिलिका। ओके, तो ये देख सकते हैं आप, all the pyroxene group of mineral generally show what, single chain inosilicate structure. और दोस्तों यहाँ पे जो silicon is to oxygen ratio है वन इज टू थ्री है, सिलिकॉन इज टू जो ऑक्सीजन रेशियो है दोस्तों वन इज टू थ्री है। आगे बढ़ते हैं हम, अ, जनरल फॉर्मूला आपको ब-, बता चुका हूँ। जनरल फॉर्मूला में दोस्तों आपको क्या-क्या मिलेगा कि जनरली इसका जितने भी कॉम्पोजिशन है आपको उसको आसानी से रटने के लिए एक आइडिया मिल जाएगा बाय the वे। हाँ सच्ची में R two S I O four. Okay, तो जितने भी मिनरल होते हैं दोस्तों इसी R, R two S I two O six, sorry R two S I two O six, तो जितने भी यहाँ पे pyroxene का ग्रुप ऑफ मिनरल आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, कुछ ऑर्थोपायरोक्सिन ग्रुप ऑफ मिनरल, कुछ दोस्तों क्लिनोपायरोक्सिन। चलिए दोस्तों देखते हैं ऑर्थोपायरोक्सिन ग्रुप में कौन सा कौन सा मिनरल क्रिस्टलाइज होते हैं। ओके, ऑर्थोपायरोक्सिन मिनरल, Clinopyroxene mineral. Okay, उसके बाद दोस्तों क्लाइनोपाइरोक्सिन मिनरल। दोस्तों ये थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा कि ऑर्थोपायरोक्सिन में आपको एंस्टाटाइट मिल जाएगा दोस्तों, एंस्टाटाइट जिसका कंपोजिशन है M G two S I two O six. उसके बाद मिल जाएगा दोस्तों ऑर्थोफेरोसिलाइट, ऑर्थोफेरोसिलाइट। ओके, इसका कंपोजिशन दोस्तों ये एंड मेंबर है F E two S I two O six. और आपको मिल जाएगा दोस्तों क्या ऑर्थोपायरोक्सिन में hypersthene group of mineral, hypersthene, hypersthene group. Okay, hypersthene क्या कंपोजिशन है दोस्तों, जनरली आपको मिल जाएगा M G F E two S I two O six. देखिए दोस्तों एक एंड मेंबर आपको बता दिया, एक दूसरा एंड मेंबर बता दिया। ये दोस्तों आपका बीच वाला है, क्या है hypersthene group, M G F E two M G F E whole two S I two O six. ये दोस्तों आपका ऑर्थोपायरोक्सिन वाला pyroxene है। उसके बाद हम यहाँ पे क्लाइनोपायरोक्सिन को हम डिटेल स्टडी करते हैं दोस्तों। क्लाइनोपायरोक्सिन में आपको क्या मिलेगा दोस्तों, डायोप्साइड मिलेगा। डायोप्साइड कॉम्पोजिशन क्या है दोस्तों, C A M G S I two O six. आपको बताया था दोस्तों सी ए यहाँ पे कम रहने वाला है। ओके, अगर सी ए नाइन्टी परसेंट हो गया तो ये दोस्तों pyroxene हम इसको नहीं कहते हैं। सी ए अगर ज़्यादा हो जाता है तो इसको हम पायरोक्सिनोइड ग्रुप बोल देते हैं। तो सी ए दोस्तों ओनली टेन ट्वेंटी थर्टी परसेंट अगर रहेगा तो सही है, तो इसको डायोप्साइड बोलते हैं। इसका कंपोजिशन क्या है, C M G S I two O six. और भी मिनरल हेडनबर्गाइट, हेडनबर्गाइट, ओके, और मिनरल आपको जोहनसेनाइट, जोहनसेनाइट, ओगाइट, ओगाइट, आपको पिजियोनाइट, पिजियोनाइट फॉर्मूला भी आपको बताऊंगा, पिजियोनाइट, ये सब दोस्तों आपको मिलते हैं। ओके, तो इनका जो जनरल फॉर्मूला है यहाँ पे आप हेडनबर्गाइट का, ये दोस्तों सी एम जी है, ये C A F E S I two O six. Johannsenite का general formula C A M N S I two O six. अगर होल देना, होल देंगे तो यहाँ पे टू लग जाएगा दोस्तों, यहाँ पे होल देना चाहते हैं तो टू लग जाएगा। उसके बाद ओगाइट का जो जनरल फॉर्मूला है दोस्तों क्या होगा कि C A M G F E A L. Okay, इसका दोस्तों टू, उसके बाद S I two O six, यहाँ पे L B S I L whole two O six भी लग सकता है, कोई नहीं। ओके, यहाँ पे एम जी भी होता है, एफ ई भी होता है, एल भी होता है, सी ए भी होता है दोस्तों ऑगाइट में। तो यही था दोस्तों। उसके बाद आप पिजियोनाइट का फॉर्मूला अगर लिखना चाहते हैं तो C A M G M G F E S I two O six, ये दोस्तों थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, याद रखने के लिए भी मैं आपको ट्रिक बताऊं, बता दूंगा दोस्तों। ये जितने भी आप देख रहे हैं सब यहाँ पे क्लाइनोपायरोक्सिन ग्रुप में आते हैं, ये जितने भी देख रहे हैं दोस्तों ऑर्थोपायरोक्सिन, और कुछ दोस्तों अल्काली pyroxene भी, all the alkali pyroxene group of mineral also crystallize in clinopyroxene group. Alkali pyroxene यहाँ पे लिख लेता हूँ सेंटेंस एक, all the alkali pyroxene mineral so what so they show actually clinopyroxene, clinopyroxene मतलब कि ये दोस्तों जितने भी अल्काली pyroxene आप देख रहे हो वो सभी मोनोक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करते हैं दोस्तों। जैसे कि एग्जाम्पल मैं देना चाहता हूं यहाँ पे, पहले एग्जाम्पल है जाडेआइट, जाडेआइट, ओके, इसका कंपोजिशन है अल्काली मतलब N A A L S I two O six jadeite. उसके बाद दूसरा है ओम्फासाइट, ओम्फासाइट, इसका दोस्तों क्या, ओम्फासाइट का जनरल फॉर्मूला दोस्तों C A N A M G F E A L S I two O six. तो ओम्फासाइट, जाडेआइट, अकमाइट भी एक दोस्तों यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, एडजस्ट करके थोड़ा लिख लेना, अकमाइट, अकमाइट दोस्तों क्या है, इसका general formula N A F E S I two O six, ये एफ ई रिच होता है दोस्तों, जाडाइट एल रिच होता है, बस दोनों में इतना ही डिफरेंस है। अकमाइट ज़्यादा थोड़ा ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होता है दोस्तों, जाडाइट थोड़ा सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है। ओके, तो यही था दोस्तों। और भी है दोस्तों एक spodumene, lithium bearing pyroxene, spodumene मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ स्पोड्यूमिन, स्पोड्यूमिन का कंपोजिशन क्या है दोस्तों, स्पोडुमिन का composition L I A L S I two O six, ये थोड़ा याद रख लेना, जितने भी आपको बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Diopside, hedenbergite, johnstonites, augite, पिजियोनाइट, जाडेआइट, ओम्फासाइट, ये सभी दोस्तों अल्काली pyroxene ग्रुप, सॉरी सभी नहीं, ये वाले सब जितने भी जिनके पास एन ए लगा हुआ है ना दोस्तों, ये सब अल्काली pyroxene ग्रुप है और सभी दोस्तों क्लाइनोपायरोक्सिन को बिलोंग करते हैं। और जिस जहाँ पे दोस्तों सी ए देख, देखने को मिलेगा वो सभी क्लाइनोपायरोक्सिन को बिलोंग करते हैं दोस्तों। ये थोड़ा याद रख लेना क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछता है कौन सा इनमें से क्लाइनोपायरोक्सिन है, कौन सा इनमें से ऑर्थोपायरोक्सिन है। ओके, उसके बाद ये देख सकते हैं सभी pyroxene ग्रुप को मैंने यहाँ पे इकट्ठा रखा है, तो आप फोटो से देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा धुंधला सा दिख रहा है। ओके, लेकिन pyroxene थोड़ा ऑलिव ग्रीन कलर का होता है दोस्तों, बाद में हम उसका प्रॉपर्टी डिस्कशन करते हैं। दोस्तों ये आपका एंड डायग्राम, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे हमने M G S I okay S I O three दिया है दोस्तों। इसको अगर करेंगे तो M G two S I two O six भी हो जाएगा दोस्तों। ये एम जी का M G rich end member है और ये दोस्तों F E rich end member है, F E two S I two O six यहाँ पे आपको आ जाएगा। ओके, और ऊपर दोस्तों सी ए, सी ए रिच है। ओके, जो, जो भी मिनरल सी ए के अंदर आ जाते हैं, अगर वहाँ पे सी ए परसेंटेज अगर ज़्यादा रहता है दोस्तों, उसको हम pyroxene नहीं बोलते हैं। जैसे कि ये वालोस्टोनाइट, यहाँ पे दोस्तों C A S I O three है, एम जी एफ ई नहीं है दोस्तों, तो सी ए परसेंटेज यहाँ पे ज़्यादा होने के कारण ये दोस्तों वालोस्टोनाइट जो है pyroxene ग्रुप में हम शामिल नहीं करते हैं। Wollastonite is not a pyroxene, this is a pyroxenoid. Okay, तो एम जी रिच और ये दोस्तों सी ए कंपोजिशन, तो M G rich C A composition, तो डायोप्साइड का कंपोजिशन क्या होगा दोस्तों, C A M G S I two O six. ये दोस्तों फेरोसिलाइट, ओके, ये दोस्तों फेरोसिलाइट, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे ही यहाँ पे दोस्तों इस लाइन पे आपको एफ ई बहुत ही कम हो जाएगा, यहाँ पे दोस्तों आपको एम जी बहुत मतलब कि कम हो जाएगा इस लाइन, क्योंकि एफ ई लाइन है, यहाँ पे दोस्तों एम जी रिच एरिया है। तो आप जितने ही नीचे तक आएँगे कंपोजिशन को नीचे की तरफ लाओगे तो दोस्तों ये देखिए काल्सिक ओगाइट यहाँ पे, यहाँ पे लेकिन दोस्तों सब काल्सिक, काल्सिक परसेंटेज कम हो रहा है। तो इस लाइन पे दोस्तों आपको फेरो दिख रहा है, मतलब ये दोस्तों यहाँ पे दोस्तों एफ रिच होता है। ये लाइन दोस्तों बीच वाला लाइन है, यहाँ पे M G and F rich composition है। ओके, यहाँ पे दोस्तों ये एम जी ओगाइट है और ये दोस्तों एफ ई ओगाइट है। यहाँ पे एम जी परसेंटेज ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे दोस्तों एम जी परसेंटेज ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे दोस्तों एफ ई परसेंटेज आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है। सब काल्सिक ओगाइट आप देख लीजिए, नीचे जितना आएंगे दोस्तों सी ए रिच घटेगा, तो सब calcic M G augite, सब calcic ferro F E rich augite. दोस्तों यही है, यही था दोस्तों ट्रायंगुलर डायग्राम, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ओनली आपको थोड़ा स्टडी करना है कि इस डायग्राम में बोला गया है कि अगर सी ए रिच ज़्यादा हो जाएगा तो उसको हम pyroxene ग्रुप से हम इसको बाहर दे, कर देंगे। ओके, अगर सी ए से नीचे सी ए दोस्तों कम होगा, फिफ्टी परसेंटेज से कम होगा दोस्तों, उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, pyroxene में हम रखते हैं। तो सी ए और जहाँ पे भी दोस्तों सी ए रिच मिनरल होगा वो दोस्तों सभी मोनोक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करेंगे। जहाँ पे दोस्तों एम जी रिच होगा, एफ ई रिच होगा ओनली, तो वहाँ पे आपको ऑर्थोपायरोक्सीन देखने को मिलेगा। दोस्तों ये पूरा डायग्राम है जहाँ पे ये दोस्तों एंस्टाटाइट है और ये दोस्तों हमारा फेरोसिलाइट है। ये दोस्तों अपना एम जी रिच है, ये दोस्तों अपना एफ ई रिच है, ये अपना सी ए रिच है, लेकिन इसको हम ओलिव सॉरी pyroxene ग्रुप में शामिल नहीं करते हैं। ओके, तो इस तरफ जो भी रहेगा दोस्तों मैग्नीशियम रिच रहेगा, ये लाइन, इस लाइन से यहाँ से इस लाइन से दोस्तों यहाँ पे कोई भी मिनरल रहेगा दोस्तों एम जी रिच रहेगा, और इस लाइन से इस तरफ जो भी लाइन मतलब मिनरल रहेगा वो दोस्तों एफ ई रिच रहेगा।
तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलाइट मतलब एम जी रिच, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों फेरोसिलाइट, यहाँ पे ओगाइट दोस्तों फेरोगाइट, यहाँ पे लो सी ए, क्योंकि उस तरफ जाएँगे तो आपको हाई सी ए मिलेगा, नीचे की तरफ आएँगे तो लो सी ए ओगाइट, लेकिन यहाँ पे दोस्तों एम जी रिच होगा। और यहाँ पे देखिए दोस्तों लो सी ए एफ ई ओगाइट, ओके। तो मैग्नीशियम पिजियोनाइट, अगर सी ए परसेंटेज अगर आपने घटा देंगे तो ये पिजियोनाइट हो जाएगा दोस्तों, मैग्नीशियम पिजियोनाइट, फेरिक पिजियोनाइट। दोस्तों बस ये ट्रायंगुलर डायग्राम ये इतना ही बोलता है ताकि आपको समझने में आसानी हो कि जितने भी सी ए रिच होते हैं वो, वो दोस्तों हम उनको pyroxene ग्रुप बोलते हैं। और अगर पायरोजिनोइड ग्रुप में अगर सी ए परसेंटेज घट जाता है तो यहाँ पे दोस्तों ओलिविन, सॉरी ओलिविन बता रहा हूँ, pyroxene ग्रुप बोलेंगे। अगर सी ए परसेंटेज घटेगा मतलब फिफ्टी परसेंटेज से घटेगा तो डेफिनेटली उसको दोस्तों pyroxene ग्रुप में शामिल करेंगे। लेकिन जिनके पास भी सी ए रिच रहेगा वो जनरली मोनोक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करते हैं, उनको हम क्लाइनोपायरोक्सिन बोलते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको सॉलिड सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा दोस्तों एंस्टाटाइट के बीच में और फेरोसिलाइट के बीच में। दोस्तों यहाँ पे आपको सॉलिड सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा एंस्टाटाइट के बीच में एंड फेरोसिलाइट के बीच में। दोस्तों जो सॉलिड सॉल्यूशन में इंटरमीडिएट मटेरियल फॉर्मेशन होते हैं इनके बारे में मैं आपको एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देना चाहता हूँ। पहले क्या होता है दोस्तों, एम जी रिच होता है, एम जी रिच एंस्टाटाइट उसका नाम है, एंस्टाटाइट। कॉम्पोजिशन आप जानते हैं दोस्तों M G two S I two O six. यहाँ पे एम जी परसेंटेज जितना होता है ना, कितना होता है दोस्तों, हंड्रेड से लेके नाइन्टी परसेंट तक आपको एम जी रिच मिल जाएगा। और इसका कॉम्पोजिशन होता है M G two S I two O six. Enstatite अगर एम जी परसेंट थोड़ा कम हो जाता है, एंस्टाटाइट में एम जी परसेंटेज थोड़ा कम हो जाएगा, मतलब एफ ई परसेंटेज थोड़ा बढ़ेगा। दोस्तों यहाँ पे एफ ई परसेंटेज में लिख रहा हूँ, एफ ई परसेंटेज यहाँ पे जीरो टू टेन परसेंट तक रहता है। अगर थोड़ा इस यहाँ पे दोस्तों ब्रोंजाइट, ब्रोंजाइट जो है दोस्तों यहाँ पे जो एम जी परसेंटेज है दोस्तों कितना रहेगा, नाइन्टी टू सेवेंटी परसेंट। और इसका भी फॉर्मूला क्या हो जाएगा दोस्तों, एम जी, अगर नाइन्टी टू सेवेंटी परसेंट अगर एम जी मिल रहा है दोस्तों यहाँ पे टेन टू ट्वेंटी परसेंट तो आपको एफ ई भी मिल जाएगा। तो इसका composition M G F E whole two S I two O six. और यहाँ पे दोस्तों और भी थोड़ा एम जी अगर डिक्रीज कर दें तो यहाँ पे हाइपरस्थिन बनेगा, हाइपरस्थिन। हाइपरस्थिन में आपको क्या देखने को मिलेगा दोस्तों, एम जी परसेंटेज कितना होगा, घट जाएगा सेवेंटी टू फिफ्टी परसेंट तक आपको यहाँ पे एम जी परसेंटेज देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों थर्टी टू फिफ्टी परसेंट तक आपको एफ ई परसेंटेज देखने को मिलेगा। फॉर्मूला यहाँ पे हो जाएगा एम जी और F E two S I two O six. Formula एक ही जैसा हो रहा है लेकिन एम जी थोड़ा ऊपर नीचे है दोस्तों, एम जी घट रहा है यहाँ पे, एम जी घट रहा है। ओके, और भी अगर एम जी घट गया तो इसको हम फेरो हाइपरस्थिन बोलेंगे, क्योंकि एफ ई परसेंटेज बढ़ जाएगा ना, फेरो हाइपरस्थिन।
हाइपरस्थीन इसको हम बोलते हैं, जहाँ पे एमजी परसेंटेज कितना रहता है दोस्तों, बहुत ही घट जाता है, 50 से 30 परसेंट तक आपको एफई मिलेगा, और जो सॉरी 50 से 30 परसेंट तक आपको एमजी मिलेगा, और एफई कितना मिलेगा दोस्तों, 50 टू 70 परसेंट तक आपको यहाँ पे एफई मिलेगा। कहाँ पे, फेरो हाइपरस्थीन पे, क्योंकि एफई रिच हो गया। और एफई रिच मतलब यहाँ इसका कंपोजिशन दोस्तों F E M G two S I two O six. तो उसके बाद अगर एम जी और भी कम हो गया तो उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, यूलाइट। यूलाइट एफ ई अगर यहाँ पे बढ़ जाता है, कितना बढ़ेगा दोस्तों, सेवेंटी टू नाइन्टी परसेंट अगर एफ ई हो गया, और तो यहाँ पे ten to twenty sorry ten to thirty percent तक आपको अगर यहाँ पे एम जी देखने को मिल रहा है, तो इसका composition F E M G two S I two O six, तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, eulite, E U L I T E. और एक दोस्तों यूलाइट के बाद दोस्तों हमारा क्या आ जाएगा, सिलाइट और फेरोसिलाइट। फेरोसिलाइट, फेरोसिलाइट में क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट तक आपको एफ ई रिच मिलेगा, और अगर M G percentage zero to ten percentage के बीच में, तो इसका कंपोजिशन हो जाएगा F E to M G बहुत ही डिक्रीज हो जाएगा, S I two O six. दोस्तों यही है solid solution between enstatite and ferrosilite, जिसमें कि ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो यही था दोस्तों। अभी हम डिस्कशन क्या करने वाले हैं दोस्तों, इसका फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों इसका फिजिकल प्रॉपर्टी और ऑप्टिकल प्रॉपर्टी दोस्तों थोड़ा जो आप माइक्रोस्कोप में देखेंगे दोस्तों, जो pyroxene आपको ऐसा नजर आएगा दोस्तों। ओके, pyroxene को अगर माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो दोस्तों आपको ऐसा नजर आएगा, और अगर फिजिकली आप देखेंगे तो ये एक बहुत ही बड़ा massive structure, massive crystal structure. Okay, orthorhombic monoclinic system में ये क्रिस्टलाइज करता है। ऑर्थोरोम्बिक आपको ऑर्थोपायरोक्सिन जितने भी होते हैं दोस्तों, इनका A one, A axis, B axis, C axis are not equal to each other. A is not equal to B is not equal to C. Okay, and A perpendicular to B perpendicular to C. दोस्तों जो भी ऑर्थोपायरोक्सिन सिस्टम में क्रिस्टलाइज करते हैं, ऑर्थोपायरोक्सिन, ऑर्थोपायरोक्सिन जितने भी मिनरल होते हैं दोस्तों ऐसा ही दिखाएंगे। और क्लाइनोपायरोक्सिन आपको पता है दोस्तों, जिनका A is not equal to A is not equal to B is not equal to C, A perpendicular to B, B perpendicular to दोस्तों C, but C is not perpendicular to A. दोस्तों ये दोस्तों हमारा वो जितने भी क्लाइनोपायरोक्सिन सिस्टम होते हैं, जितने भी क्लाइनोपायरोक्सिन होते हैं दोस्तों, ऐसा ही इनका क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस होते हैं। और यहाँ पे सिलिकेट स्ट्रक्चर आपको बता चुका हूँ कि सिंगल चेन इनोसिलिकेट। जो कलर होते हैं इस मिनरल के, आपको अगर कलर स्टडी करना है तो दोस्तों ये जनरली जो एमजी रिच होते हैं वो थोड़ा कलरलेस होते हैं, और जो एफई रिच होते हैं दोस्तों वो थोड़ा ग्रीनिश कलर दिखाते हैं।
कलर, कलर दोस्तों एफी रिच जितने भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत ग्रीनिश कलर, ग्रीनिश। और जो एमजी रिच होते हैं दोस्तों कलरलेस होते हैं। Then आपको यहाँ पे स्ट्रेक, फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। स्ट्रेक, स्ट्रेक दोस्तों ये सिलिकेट मिनरल है। Obviously all the silicate mineral जितने भी होते हैं दोस्तों, इनका जो स्ट्रेक होता है कलरलेस होता है, कलरलेस होता है। और लॉस्चर, लस्टर क्या है दोस्तों, जितने भी सिलिकेट मिनरल दुनिया में होते हैं इनका जो लस्टर होता है विट्रियस, ये ट्रिक याद रख लीजिएगा, जितने भी विट्रियस, लेकिन थोड़ा बहुत एक्सेप्शन है, अगर माइका देखेंगे तो पर्ली लस्टर दिखाता है। ओके, तो उसके बाद दोस्तों हाइपोर्सिन, जो लस्टर आप देख रहे हैं यहाँ पे सभी विट्रियस लस्टर दे-, देखते हैं, लेकिन कुछ एक्सेप्शन है दोस्तों। हाइपोर्सिन, हाइपोस्थिन सोच सिलराइजेशन लस्टर, सब मेटालिक लस्टर है दोस्तों। सिलराइजेशन मेटालिक जैसा मतलब ग्लेजिंग थोड़ा करता है, सिलराइजेशन लस्टर। और क्लीवेज, क्लीवेज से पहले हार्डनेस के बारे में जान लेते हैं। हार्डनेस, ओलिविन में हार्डनेस कितना था दोस्तों, सात, यहाँ पे हार्डनेस दोस्तों फाइव, फाइव टू सिक्स, तो सात से अगर नीचे होगा तो क्लीवेज दिख-, आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। सो यहाँ पे क्लीवेज, क्लीवेज जो है दोस्तों प्रेजेंट है, perfect two set, perfect two set cleavage आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। 87 डिग्री टू 93 डिग्री आपको यहाँ पे क्लीवेज देखने को मिलेगा। और फ्रैक्चर है दोस्तों अनइवन, फ्रैक्चर क्या है दोस्तों, अनइवन। Then दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी बहुत इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है एक्चुअली और दोस्तों ओलिविन का स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको बताया गया था कि दोस्तों फोर से भी ज़्यादा होता है, लेकिन ओलिविन से दोस्तों इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी थोड़ा कम होता है, 3.2 टू 3.9। ओलिविन का दोस्तों 3.4 टू 4.4 के आसपास हो जाता है दोस्तों। जो एमजी रिच होते हैं इनका दोस्तों 4 के आसपास हो जाता है ओलिविन में। इसका भी दोस्तों ये एमजी pyroxene होते हैं, ऑर्थोपायरोक्सिन का जनरली स्पेसिफिक ग्रेविटी दोस्तों बहुत ज़्यादा होता है और बाकी सब नीचे जिनका एफ ज़्यादा होता है दोस्तों ये, ए, 3.2, 3.3, 3.4। तो इनका जितने भी pyroxene ग्रुप का स्पेसिफिक ग्रेविटी ग्रेट डेप्थ के होने के कारण दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी हाई रहता है, लेकिन ओलिविन से थोड़ा कम रहता है। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है दोस्तों 3.2 टू 3.9 के बीच में दोस्तों ये वेरी करता है। तो यही था दोस्तों फिजिकल प्रॉपर्टी इसके बारे में। और जितने भी pyroxene क्रिस्टल आप देखेंगे दोस्तों प्रिज्मेटिक क्रिस्टल में क्रिस्टलाइज करते हैं, prismatic crystal, okay, prismatic crystal में आपको ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा दोस्तों। प्रिज्मेटिक, अ, क्रिस्टल में आपको ऑल the pyroxene crystallise करते हैं। इसके बाद हम ऑप्टिकल प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कशन करते हैं। ऑप्टिकल प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी। तो ऑप्टिकल प्रॉपर्टी यही दोस्तों कलर है दोस्तों, जो भी आप एफी रिच देख रहे हैं वो, वो मिनरल जितना आपको यहाँ पे ओनली कलर दिखाएगा दोस्तों। जितने भी एफी रिच मिनरल होते हैं, Fe rich pyroxene generally show colour greenish, faint greenish दोस्तों, ओके, फेंट ग्रीनिश। Then आपको फॉर्म प्रिज्मेटिक क्रिस्टल आपको बता चुका हूं दोस्तों, जो फॉर्म है कैसा दिखेगा दोस्तों, प्रिज्मेटिक, प्रिज्मेटिक फॉर्म में आपको दिखेगा। प्लियोक्रोइज्म बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एस्पेक्ट है दोस्तों pyroxene को जानने के लिए। प्ली-, प्लियोक्रोइज्म, प्लियोक्रोइज्म क्या है दोस्तों, हाइपरस्टीन is strongly pleochroic, ये याद रख लीजिए। Hypersthene, hypersthene is strongly, strongly pleochroic, pleochroic, okay. Then आपको all the pyroxene are non pleochroic, जितने भी आपको pyroxene देखने को मिलेगा दोस्तों वो क्या है, all the pyroxene, all the pyroxene are non pleochroic, non pleochroic, pleochroic. जितने भी आपको pyroxene यहाँ पे देखने को मिलेगा दोस्तों और नॉन प्लियोक्रोइक है। Obviously pyroxene crystallize in anisotropic medium, obviously pyroxene जितने भी होते हैं ऑर्थोरोम्बिक हो गया और मोनोक्लिनिक में क्रिस्टलाइज करते हैं, तो इनका आइसोट्रोपिक जो होता है दोस्तों अनआइसोट्रोपिक होता है। तो generally pyroxene is anisotropic, isotropic. Birefringence दोस्तों, बायरेफ्रिंजेंस जो बायरेफ्रिंजेंस है, बायरेफ्रिंजेंस जो है दोस्तों और पी एक्स ऑर्थोपायरोक्सिन जो है इनका दोस्तों बायरेफ्रिंजेंस लोअर होता है, ओके, ये थोड़ा याद रखिएगा। सी पी एक्स जो होता है दोस्तों थोड़ा हायर बायरेफ्रिंजेंस आपको देखने को मिलेगा, एच हायर, क्योंकि डिफरेंट कंपोजिशन जितने भी सी पी एक्स होते हैं ना उनका कंपोजिशन थोड़ा डिफरेंट, सी ए बी होता है, एम जी बी होता है ऑब्वियसली, तो यहाँ पे बायरेफ्रिंजेंस will be higher. और यहाँ पे दोस्तों ओनली सिंगल या तो एम जी रहेगा या तो एफ ही रहेगा, तो इन-, इनका दोस्तों, अ, मतलब एलिमेंट जो होते हैं दोस्तों पूरा मतलब सेम टाइप का एलिमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तो इसीलिए दोस्तों बायरेफ्रिंजेंस यहाँ पे लोअर आता है, डिफरेंस जितना भी होता है, अ, और यहाँ पे दोस्तों जितने भी बायरेफ्रिंजेंस होता है थोड़ा डिफर करता है। Alkali pyroxene so strongly birefringence, alkali जितने भी अल्काली pyroxene आप देख रहे हो, pyroxene आप देखते हो ना, they have so strong birefringence, alkali pyroxene strong birefringence, strong birefringence, refringence. और इंटरफेरेंस कलर के बारे में हम यहाँ पे आपको याद दिला रहे हैं कि जो इंटरफेरेंस कलर होगा, इंटरफेरेंस, फेरेंस कलर, इंटरफेरेंस कलर दोस्तों जो ओपीएक्स होंगे दोस्तों वो फास्ट ऑर्डर इंटरफेरेंस कलर दिखाएंगे, first order, order interference colour. जो सीपीएक्स होंगे दोस्तों वो second order, order interference colour दिखाएगा, ओके। और उसके बाद और एक प्रॉपर्टी है एक्सटिंक्शन, एक्सटिंक्शन, दोस्तों ओपीएक्स जितने भी ऑर्थोपायरोजिन ग्रुप को मिनरल होते हैं दोस्तों स्ट्रेट एक्सटेंशन होता है उनका। और आपको भी बताया था लास्ट क्लास में, जो भी mineral orthopyroxene sorry orthorhombic then hexagonal tetragonal system में क्रिस्टलाइज करते हैं, उनका स्ट्रेट एक्सटेंशन होता है बासाल सेक्शन में हेक्सागोनल एंड टेट्रागोनल का, और ओपीएक्स का तो स्ट्रेट एक्सटेंशन होता ही है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो सीपीएक्स मिनरल होते हैं, इनका दोस्तों ऑब्लिक एक्सटेंशन होता है, ऑब्लिक और इंक्लाइंड एक्सटेंशन, ऑब्लिक एक्सटेंशन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, बाइएक्सियल, जितने भी ऑल the pyroxene group पर क्या होता है कि बाइएक्सियल, क्योंकि यहाँ पे दो ऑप्टिक एक्सिस मिलता है, बाइएक्सियल इन नेचर, क्योंकि दो ऑप्टिक एक्सिस आपको मिलेंगे तो यहाँ पे जितने भी pyroxene आपको देखने को मिलेगा दोस्तों वो सभी बाइएक्सियल होते हैं। और यहाँ पे only hypersthene is negative, hypersthene, hypersthene is optically, optically negative, but all other pyroxene are, but all other pyroxene, pyroxene are generally optically positive, optically positive. जितने भी आप डाई-, डायोप्साइड देख रहे हो, ओके, जितने भी आप हेडनबर्गाइट देख रहे हो, सभी यहाँ पे optically positive except what, hypersthene. Hypersthene ही यहाँ पे दोस्तों ऑप्टिकली नेगेटिव, नहीं तो बाकी सर, बाकी सब pyroxene ऑप्टिकली पॉजिटिव आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और ओलिविन का कुछ वेराइटी भी है दोस्तों, ब्रोंजाइट एक वेराइटी है, ब्रोंजाइट एक वेराइटी है। और वेराइटी क्या है, वेराइटी के बारे में हम बात कर रहे हैं, वेराइटी के बारे में हम अगर बात करेंगे तो ब्रोंजाइट एक अच्छा वेराइटी है, मालाको, मालाकोलाइट एक वेराइटी है डायोप्साइड का दोस्तों, यही है। और आपको पता है जो pyroxene दोस्तों ओलिविन ग्रेट डेप्थ में क्रिस्टलाइज होता है, उसके बाद दोस्तों pyroxene इसमें दोस्तों एस आई ओ टू बहुत थोड़ा ज़्यादा होता है, तो ये क्या होता है कि ये दोस्तों थोड़ा लोअर डेप्थ में क्रिस्टलाइज करता है, उसके नीचे दोस्तों ओलिविन। तो बाउंस रिएक्शन सीरीज अगर आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा दोस्तों कि, अ, पहले ओलिविन क्रिस्टलाइज होता है और उसके बाद दोस्तों pyroxene क्रिस्टलाइज होता है, और ज़्यादा डेप्थ होने के कारण यहाँ पे कम एस आई ओ टू मिलते हैं, यहाँ पे आपको ज़्यादा एस आई ओ टू मिलते हैं दोस्तों। ओके, तो ये दोस्तों जितने भी आप देख रहे हैं जनरली बहुत ही, इसका मतलब ये नहीं कि ये बहुत ही सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं दोस्तों, बहुत ही ग्रेट डेप्थ होता है सर, करीब करीब 200, 250, 300 किलोमीटर इतना एवरेज डेप्थ में ये सब क्रिस्टलाइज होते हैं। और बहुत ही हाई ग्रेड आपको यहाँ पे रॉक देखने को मिलेगा। इतना डेप्थ से अगर कोई भी रॉक फॉर्मेशन हो रहा है तो दोस्तों यहाँ का जो ग्रेड होगा दोस्तों बहुत ही हाई रहेगा। ऑर्थोरोम्बिक क्लिनोपायरोक्सिन के बीच में कुछ डिफरेंस आपको बताना चाहता हूँ। ऑर्थोरोम्बी, ऑर्थो Pyroxene and clinopyroxene, clinopyroxene के बीच में ओनली डिफरेंस आपको कुछ यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। Orthopyroxene first order, order interference colour, interference दोस्तों फर्स्ट ऑर्डर इंटरफेरेंस कलर आपको देख, देखने को मिलेगा। ये दोस्तों आपका सेकेंड ऑर्डर इंटरफेरेंस, ये दोस्तों डार्क ग्रीन कलर दिखता है, ये दोस्तों greenish black, greenish black colour आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि क्लाइनोपायरोक्सिन। और क्या है दोस्तों extinction, orthopyroxene parallel extinction show करेगा, पैरेलल एक्सटिंक्शन शो करेगा और स्ट्रेट, स्ट्रेट एक्सटिंक्शन शो करेगा। ये दोस्तों आपको ऑब्लिक एक्सटिंक्शन, ऑब्लिक एक्सटिंक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यही था टोटल होल pyroxene, जहाँ पे आपको सब कुछ बताया और जितने भी केमिकल फॉर्मूला बताया दोस्तों थोड़ा याद रख लेना, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। Physical property, optical property, interference, extinction, biaxial pleochroism, birefringence, refractive index दोस्तों बहुत ही हाई होता है इसका। दोस्तों रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है दोस्तों, बहुत ही हाई होता है। और रिलीफ, क्योंकि ग्रेट डेप्थ में बन रहा है दोस्तों, ग्रेट डेप्थ में बन रहा है तो refractive index will be very much higher and relief, relief भी जो होता है दोस्तों, इसका जो आउटलाइन होता है बहुत ही डार्क होता है, ओके, बहुत ही शार्प होता है, बोल्ड होता है दोस्तों, रिलीफ भी हाई। तो ये सभी आपको याद रखना है, refractive index high, relief high, birefringence ज्यादा, ओके।